गुद मॉनिंग इस्टुएंट्स, सेंट जेविए सेंट्रल एकर्टिवी कौहरा सारण, वेलकम बैक टू ओनलाइन क्लासेज, सब्जेक्ट साइन्स, टॉपिक, प्रॉपर्टिज अफ ननमेटर, आज का टॉपिक है प्रॉपर्टिज अफ ननमेटर, इसके फीचकल और कल दोनों प्रॉपर्टिज का स्टुडी करेंगे, तो आया चलते हैं, फीचकल प्रॉपर्टिज, यहां का फीचकल प्रॉपर्टिज, पहले जानते हैं, फीचकल प्रॉपर्टिज क्या, फिर्स्ट, नन्बिटल आर ब्रिटर एंड कैन नॉट बीटें इन्टु थिन्शिट यानि नन्बिटल जो है वो भंगूर होता है जिसके कारण उसको पतला सीट में नहीं बनाया जा सकता है यानि पीट करके उसको पतला सीट नहीं बनाया जा सकता है यह अपका फर्स्ट पॉइंट पे सो किया गया है नन्मेटल आर ब्रिटल गैन नॉट बीटें इंटु थिन्शिट ओके सेकेंड पॉइंट है इसका नन्मेटल आर बैड कंड़क्टर नन्मेटल जो है जैनरली नन्मेटल जो है बैड कंड़क्टर आफ इलेक्टिसीटी यानि इलेक्टिसीटी का वो बैड कंड़क्टर है होता है एसेप्शनल में है ग्रिफाइट यह ग्रिफाइट कार्वन का एक रूप है और यह इलेक्टिसीटी का गुड कंड़क्टर है और इस इसके रिफाइट का यह जो है वो हमनों ड्राइ सेल में यूज करते हैं ठीक है? इलेप्टरोड का रूप में किया जाता है खाड है इसका फीज़कल एस्टेट जानते हैं इसका फीज़कल एस्टेट इसको देखते हैं तो अल्मोस्ट या जेनरली जेनरली ननमेटल्स आर सॉलिड और गैस एट रूम टंपरेचर वल्ली ब्रोमीन एज लिक्विड यानि ननमेटल जो है वो जेनरली सॉलिड या गैस के फर्म में होते हैं रूम टंपरेचर पे लेकिन एसेप्षिनल केस में यहां ब्रोमीन जो है वो एक लिक्विड के फर्म में होता है जो यहां सॉकिया गया है ननमेटल और ब्रोमीन एज लिक्विड नेक्स्ट पॉइंट है Hardness Generally non-metal जो है वो soft होता है Exceptional में Diamond जो है वो hard होता है Diamond Generally non-metal क्या होता है यह soft होता है Exceptional में है हमारा diamond यह diamond भी यह carbon का रूप है और यह hard होता है यह था हमारा physical property अब चलते है Chemical properties की तरह तो chemical properties of non-metal First point है Reaction with oxygen जब यह oxygen से rate करता है तो क्या होता है तो यह जब oxygen से rate करेगा तो non-metallic oxide बनाता है यह यहिए non-metal reacts with oxygen यह यहीए Then its product will be non-metallic oxide यहिए non-metal plus oxygen equal to यू नां अमिठालिक नॉन मिठालिक ओकसाई लांग एक नॉन मिठालीक ओकसाईग पिई नेके बाहरा हुआ यगए इन फैसे इसके निए जा लिखते हैं या फिए क्या लिखते हैं देखें हैं ननमेटल ने लिजिए सुफर प्लस ऑक्सिजन तो ओं तू तो रिख्ट करेगा नोनमेटालिक आक्साइड यानि सोटू यानि सुफर्जिजन से रिख्ट करेगा toh sulphur dioxide बनेंगे and non-metal ka oxide form करता है and इसका product non-metal oxide होता है second है हमा reaction with water reaction with water generally non-metal do not react with water they may be in air phosphorus is it is very reactive non-metal it easily catch fire जैनि non-metal जो होता है वो वाटर से रियक्ट नहीं करता है do not react दिखाय है यह do not react, यानि वाटर से रियक्ट नहीं करता है और यह reactive होता है कहां? air से इसमें यह phosphorus है जो air से ज्यादा रिट करता है और यह एटमस्पेर में जैसे आएगा एटमस्पेरिक के टंपरेचर और एटमस्पेरिक एयर से के कांटेक्ट में आएगा तो यह असानी से यह जल जाता है यह आग लग जाता है इसलिए इसको सेफटी के सेफटी के दिश्टी कौन से इसको वाटर या किरोशिन वाइल में रखा जाता है अण ही का इसे बाहर रखा जाएगा तो यह चलने लग जाएगा एटमस्पेरिक टंपरेचर प्रहीं एयर के परजेंस में यह चलने लग जाएगा यह more reactive है very reactive है यह यह next point है reaction with bases the reaction of non-metal with bases are complex means non-metal जो है base से raked होता है तग complex compound form करता है बनाता है तो आज हमने जाना नर्ड मेटल का हिजिकाल प्रॉपर्टी और केमिकल प्रॉपर्टी तो आज के एपिसोड बे इतना ही थैंक यू